वेलकम टू इशानी वीडियोज नागिन सीजन 5 के आने वाले एपिसोड में आप सबको देखने को मिलेगा कि किस तरह से यहाँ पर आकेश अब अपने आपकी नए प्लाइन को एक्जेक्यूट कर रेगा वहीं दूसरी तरफ जै का प्लाइन फ्लाप होते वे नजर आएगा जै की सच्चाई बानी की सामने आएगी बानी लेगी अपने अब यहाँ पर पुनर जनम यानि पिछले जनम का बदला इस पुनर जनम में लेकिन वो कैसे और क्या होगा आने अल एपिसोड में खास और यहाँ पर कैसे होगी वीर की वापसी चलिए सारी बाते हम आपको इस वीडियो के अंदर बताते हैं लेकिन उससे पहले आप सब एक लाइक जरू कर दीजेगा ताकि हमें अप्रिसियेशन मिलते रहे और हम आपको ऐसे ही रियल और इंटरस्टिंग अपडेट हमेशा प्रॉइट कराते रहें आने वाल एपिसोड में आप सब को देखने को मिलने वाला है कि किस तर ऐसे यहाँ पर बानी और उसके साथ में वीर यहाँ पर यानि आकेश अब दोनों एक जगे जाते हैं जहाँ पर जय अपने एक नए प्लैन के दैट काम कर रहा होता है वो जहरीला खंजर लेकर नीचे आराम से खड़ा होता है ताकि जब यहाँ पर आकेश बानी को गिरा है तो यहाँ पर जब वो गिरे उसमें हलकी सी जान बची रहे तब पूरी तरसे उसे खत्म कर दिया जाए लेकिन ऐसा नहीं होने वाला जहाँ आपको देखने मिलेगा कि आखिर में आकेश ने सबसे पहले बानी को यहाँ पर नीचे फैक तो दिया लेकिन उसके बाद में आकेश का मन बदलेगा और वो उसे बचाने के लिए नीचे भी जाएगा लेकिन कहानी में सबसे बड़ा ट्विश्ट तो तब आएगा जब जै का प्लाएन फ्लॉप होते में नजार आने वाला है जहां आपको देखने को मिलेगा कि आखिर में वो नीचे खंजर लेकर इंतजार कर रहे होंगे लेकिन बानी तो वहाँ पर आएगी नहीं लेकिन ऐसा क्या हो गया और वहीं दूसरी तरफ अब जै का प्लाएन फ्लॉप होगा एक पिंजरे में और एक गुफा के अंदर उसने छुपा दिया है लेकिन अब वो यहां पर जैसे ही पूरी मा की रात आएगी तभी अचानक से वीर की पूरी तरह से यहां पर जान निकल जाएगी लेकिन जान बचाने के लिए अभी यहां पर एक गंधक पत्थर काम आएगा यानि अब बानी के पास में एक गंधक पत्थर है जो कि अब यहां पर जै के काफी जादा काम आने वाला है वो भी यहां पर लेकिन उसे हत्याने की कोशिश करेगा और वही एक पत्थर है जिसक पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना थैंक यू